हाई फ्रेंट्स में मानों विल्कम टू मूवी शूवी जैसे आप आराम से विडियो बनाऊगा अराम की सिच्वेशन में आपको दिखेगा तो हालकि यह जो मूवी है उसमें काफी साथ उतल पुतले कोई आराम इसके अंदर है नहीं कुछ मूवी जैसी होती हैं जैसे रादे शाम और साहू और कुछ अद तक थौर लव इन थंडर तो इस तरी की मूवी जैसे जादा आपको ब्यूटिफुल लगते हैं यार मेरे को दो देखनी है बक्का है और उसके बाद फिर आपके दिमाद में यहीं आता है कि क्या इस इस सवाल आने शुरू हो जाते हैं तो अथीना एक नेट्लिक्स में मूवी आई है यह आपको हिंदी में भी देखने को मिल जाएगी वालें से बरी भी है सिविल वार दिखाई गई इसके अंदर इसके बार में डिसकर्स करेंगे ठीक थाक इसके अंदर एक एंगल डाला गया ह है स्टार्टिंग के अंदर इमोशन का पड़ वो क्या कैरी फॉवड रहता है कि नहीं रहता है वो देखेंगे बहुत ही जादा कंफ्लिक्टिंग आईडिया फ्रम दे सेम हाउस यह इसका हाइलाइट है उसके बारे में हम बात करेंगे इस जोन में जाता है यह जाता है हिं दी मुवी दिवार के जोन में एक ही फैमिली से निकले हुए दो बच्चे अलग अलग रस्ता लेते हैं और यहां पर बहुत सरे बच्चे हैं और लॉंग रनिंग शॉट्स बहुत अच्छे तरीके से लिए हैं जिसमें कैमरा कहीं पर भी गुश सकता है जो आपको एक बड जा रहा है काड़ी की नीचे भी जा रहा है कि शीशे में भी गुज जाता है कहीं भी कुछ भी हो सकता है फिर अचानक से एक बंब का वह भी चला जाएगा वह अपको अजीब सा लगेगा एक चीज और मेरी जो हाइलाइट थी यहां पर मुझे असा लगा कि जो मॉब दिखना चाहिए आपको यह वाला आस्पेक्ट और जिसे कहते हैं अब गाने की शादी में अब्दुल्ला दिवाना कैसे हो जाता है वही मॉब मेंटालिटी विली बात तो वह काफी इंपक्फुल तरीके से इस में रिप्रेजेंटेशन हो पाया है अब हो क्या रहा है इसक सिविल वाड टाइप से हो जाती है जहां पर एक ही घर के तीन बच्चे हैं लेकिन अलग अलग रह रहे हैं सो टू से उनमें से चौथा वाला उसका थैंक्यू हो गया अब थैंक्यू होने के बाद एक अन्रेश क्रेट हुआ है वह एक तो हो गया फैमिली के अंदर जो दिम अब आपको मूवी में जो देखने को मिलता है जो चीज़ अपको यहां पर अच्छी लगेगी कि अंडर करंट को यूज करके जो वाइलेंस हो जाती है और जो तीन भाई हैं जिसके अंदर एक का नाम है अब्दुल जो की एक्स आर्भी मैंट टाइप है वो शांती प्रिय अताचार हुआ तो हम इसका बदला लेंगे अपने हाथ में लेके तो वो किस वजाओं से निकल पड़ता है क्योंकि उसकी कोई सुन नहीं रहा तो हर एक का अपना प्रस्पेक्टिव है वर्सेस एक और तीन का तीसरा भाई भी है जो सिचुएशन का फैदा भी उठा रहा ह जिनको लगता है कि वो शायद सेमी भी कम्यूनिटी अब उनको ब्रिक फ्री करना है तो राइट फ्रम दो वर्ड गो थोड़ी सी साइड सी मूवी है और एंड भी इसका कोई बहुत ज़्यादा प्लीजिंग नहीं है हलकी पूल की एक रे ओफ होप देती है लेकिन बहुत जो डिरेक्शन है और यह इसके ब्रिलियंट से कि हर ब्यूत बहुत ब्यूटिफुल लगा जैसे मैं अगर दो जने बात कर रहे हैं तो एक जना थोड़ा सा light में यह थोड़ा दार्क में होगा तो हर फ्रेम में आपको दो-दो कलर देख रहे होंगे तो सिनेमाटिक लिगा भी अच्छी आपको लगेगी और कोई VFX, VFX का कुछ खास को यूज नहीं किया गया बर जो यूज किया गया है, वो यूज किया गया है रियल लोकेशन, रियल लोग जो इसकी सेकेंड प्रोब्लम है रियल लोग इमीडेटली कुछ रिजलूट करने चले जाते हैं जैसे तीनों भाई हैं, तीनों के अपने-पने मुद्दे हैं और फिर हैं कुछ जॉंबी लोग और मैं वाई आपको जॉंबी हैं वो भेड़ चालवा जाए है जो एटीज नाइटीज में पिक्चरे बनती थी ना के पीछे वाले लोग नाच रहे हैं यह वैसी वाली फिलिंग आती है जो टेंशन क्रियेट हो रही है इन तो तिन कारेक्टर में वो आगे नहीं जा रही है और जो डायलोग है वो इस तरीके के नहीं है आई नीड श्ताइल विट सबस्टेंस सोटू से व्यूटे विट ब्रेंस टाइप तो वह यह बोलेंगे कि यार यह मेरे को जमा नहीं मैसाथ कनेक्ट नहीं किया दोलब बोलेंगे हैं यह तो वैसे भी टाइम पास के लिए देख रहा था दिल चुने वाली कोई भी बात नहीं है इसके अंदर मेरा मुवी शुवी स्कॉर इसका लगा 6 ओट ओफ 10 बाकी आप देखो और मैं आपको बताई दिया कि कनेक्ट करेगी कि नहीं करेगी कि मेरे साथ इतना जादा यह कनेक्ट नहीं करेगी बाके हम जल्दी मिलते हैं को रिवी को अप्डेट के साथ डोंट फ़केट तो सब्सक्राइब देखो चैनल एंड स्टे लेजी ओना साड़डे संड़े बाइब बाई